भारतीय जनता पार्टी के विधायक प्रत्याशी धन सिंह रावत के चुनाव प्रचार में आतिशबाजी करने का खामियाजा एक किसान को भुगतना पड़ा। मामला बांसवाड़ा पंचायत समिति के सामरिया ग्राम पंचायत का है, जहां धन सिंह रावत के चुनाव प्रचार के दौरान खेत के बाड़े में रखा सूखा चारा जलकर राख हो गया। पीड़ित परिवार का आरोप है कि इतनी बड़ी दुर्घटना होने के बाद भी पार्टी कार्यकर्ताओं ने अपनी मानवता तक को भुला दिया। वे ना तो आग बुझाने में मदद करने आए और ना ही अपनी भाषणबाजी बंद की, जिससे ग्रामीणों में आक्रोश आ गया और जिसके बाद पूरी सभा किए बगैर लौट गए। सामरिया निवासी विकास ने बताया कि उनके भाई नरसिंह के खेत में बाड़े में मवेशियों के खिलाने के लिए सूखा चारा रखा था। वहीं हनुमान मंदिर के पास भाजपा के प्रत्याशी जनसंपर्क करने धन सिंह रावत पहुंचे। इस दौरान उनके कार्यकर्ता पटाखे चलाते हुए आतिशबाजी करने लगे, जिससे पटाखों के चिंगारे से उनके भाई नरसिंह के बाड़े में रखा सूखा चारा जल गया और एक तरफ चारे में आग लग रही थी तो दूसरी तरफ रावत अपनी भाषणबाजी करते रहे, लेकिन ना कोई उनके कार्यकर्ता मौके पर पहुंचे और ना ही आग बुझाने में मदद की।
विकास मकवाना है, गांव राजीव नगर सतरीपाड़ा का हूं और मेरे भाई नरसिंह की गाज जला दी है उन्होंने। जैसे कि भाजपा की प्रोग्राम था और वहाँ पे धन सिंह जी आए। उस समय हनुमान जी के पास हमारे खेत में घास पड़ी थी, पटाखे छोड़ने से हमारी ये घास जल गई है। 3-4 टोली घास थी और साथ में बकरियां और भैंस बांध रखी थी। उनको भी जैसे कि मीटिंग तो चलती रही उनके, और धन सिंह जी भाषण की तरफ चले, उनके पंडाल की तरफ चले गए और हमारा नुकसान जो हुआ जलते रहे, घास जलती रही। उसके बाद भी कोई कार्यकर्ता भाजपा का आके हमको घास बुझाने की कोशिश नहीं की। अगर घास बुझाने आ जाते समय पे, थोड़ी सी जली थी, हम चिल्लाए घास जल गई, घास जल गई यूँ करके, और उसी समय आ जाते तो ये हमारी घास नहीं जलती और 2-3 बकरियां भी जलने वाली थी। हादसा बड़ा हुआ। उसके पास मकान भी हमारे थे, मकान आज तो घास जली, कल उठ के मकान भी जल सकते थे।
तो मतलब वहाँ आग जली, लेकिन वहाँ के कार्यकर्ता कोई आग बुझाने नहीं पहुँचा।
कोई कार्यकर्ता आग बुझाने नहीं पहुंचा और गांव से हम दौड़ के आए, उससे हम सभा में नहीं गए थे, दूसरे दूसरे सब परिवार के, तो वो दौड़ दौड़ के आए और मोटर लगाई हमने और आग बुझाई। आग बुझाने की कोशिश की, उसके बाद भी आग नहीं बुझी और उनकी मीटिंग चलती रही 1 घंटे तक। उन्होंने सभा किया, संबोधित लोगों को किया, ऐसा किया उन्होंने हमारे साथ। और पहले भी 5 साल पहले भी चुनाव हुआ, उसमें भी हमारी बाढ़ जला दी थी बागड़ उन्होंने, उनके कार्यकर्ता ने। उस समय ऐसा ही हादसा हुआ।
ये चारा जला वो किसका था?
ये नरसिंह मकवाना का भाई
आपके क्या लगते हैं वो? भाई लगते हैं। आपका क्या नाम है?
विकास मकवाना, सामरिया।
कौन सा गांव?